नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। इंटरनेशनल कोर्ट जस्टिस ने, आईसीजे ने आज एक बहुत बड़ा डिसीजन दिया है, जिसमें Russia को दोषी माना है और Ukraine के लिए एक बहुत बड़ी जीत मिली है। कोर्ट, इंटरनेशनल कोर्ट ने एक बहुत बड़ा फैसला दिया है और फैसले में स्पष्ट रूप से कहा है कि Russia हमले तुरंत रोके। इंटरनेशनल फेम पर यह अपने आप में एक बहुत बड़ी खबर है। कोर्ट ने यह भी कहा है कि रूस के ओर से कोई भी पक्ष दखल न दे। तीसरा, इस डिसीजन के पहले यह था, कोर्ट जो भी नतीजा देगा सभी राष्ट्र और सभी लोग उसके डिसीजन को मानेंगे, ये पहले से तय था। अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट के जो आज डिसीजन हुए हैं, ये डिसीजन में तीनों बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं। इसके अलावा चौथी बात यह है कि Vladimir Putin की अरेस्टिंग की क्राइम कोर्ट ने वारंट जारी किया है। <clears throat> इंटरनेशनल क्राइम कोर्ट ने वारंट जारी किया है, जो अपने आप की एक बहुत बड़ी दुनिया के सबसे शक्तिशाली उसके। Ukraine में युद्ध अपराध का आरोप लगा है उनके ऊपर। हालांकि रूस ने ये इसका खंडन किया है और उन्होंने कहा कि कोई बाउंडेशन नहीं है कि रूस इनके निर्णय को माने, मगर नैतिक रूप से रूस की आज बहुत बड़ी हार हो गई। Vladimir Putin पर युद्ध अपराध का जो आरोप लगा है, इसके अलावा रूस के बाल अधिकार आयुक्त के खिलाफ भी वारंट जारी किया गया है। बाल अधिकार आयुक्त मारिया लाबोबा बेलोवा के ऊपर वारंट जारी हुआ है। आईसीसी अभियोजन के करीम खान ने अपनी रिपोर्ट दी थी, जिसमें इनको दोषी करार दिया गया है। राष्ट्रपति व आयुक्त को, बाल अधिकार आयुक्त को अरेस्टिंग वारंट इशू हुए हैं। पूरे इंटरनेशनल लेवल पे खबर ये है। परंतु भारत के राजनीतिक जो कभी-कभी किसी समुदाय विशेष की या कोई वर्ग विशेष की वोट के लिए बोल देते हैं, उनकी अभी तक निगाह, उनके कान में ये इंटरनेशनल खबर अभी तक नहीं आई। पूरी दुनिया में वो नालों के लिए लड़ रहे हैं, नालियों के लिए लड़ रहे हैं, फुटपाथों के लिए लड़ रहे हैं, सड़कों के लिए लड़ रहे हैं, बहुत छोटी-छोटी चीज़ों के लिए, मगर इतना बड़ा अंतर्राष्ट्रीय निर्णय वो उनको स्पेशल प्रिविलेज की चिंता है कि हमारा विशेषाधिकार क्या है। इसकी टांग खींचना, उसकी टांग खींचना, अपने आदमी की टांग खींच रहे दूसरे खींचो, इस लड़ाई पे, परंतु इस पे उनका कोई भी, ये अफसोस की बात है। जब राम मनोहर लोहिया थे, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया इन सब चीज़ों पर विचार करते थे, अपने विचार देते थे, जयप्रकाश नारायण विचार देते थे, राजर्षि टंडन इन टॉपिकों में खुल करके बोलते थे, <clears throat> लाल बहादुर शास्त्री खुल करके बोलते थे, परंतु अब कोई नहीं बोल रहा है। पहले अंतर्राष्ट्रीय बात बा, उनमें यहाँ तक होता था कि पूरे देश की एक राय होती थी, परंतु आज ये पोजीशन नहीं है। 71 में जब भारत और चाइना की लड़ाई हुई, तब भारत के अंतर्राष्ट्रीय स्तर की आपस में खूब सभी सत्ता पक्ष और विपक्ष में खूब बातचीत होती थी, एक स्वर से एक ही आवाज़ निकलती थी। इंदिरा जी और अटल जी की एक ही आवाज़ थी 71 की लड़ाई में। 65 में लाल बहादुर शास्त्री सत्ता पक्ष और विपक्ष की एक आवाज़ रहती थी। अब तो समस्या ये आ गई है, किसी को चीज़ मालूम ही नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय खबरें, आर्थिक की खबरें बिल्कुल समाचार पत्रों से गायब हो गई। अफसोस की बात है, पहले जितने भी समाचार पत्र थे उसमें खास तौर से अर्थ क्षेत्र की इकोनॉमिकल या फाइनेंशियल खबर लगती थी। एक पेज रहता था, बड़े-बड़े पेपरों में पूरा पूरा एडिटोरियल में एक पेज रहता था और एक दिन डिसाइड रहता था। परंतु अब नहीं लोगों के खबर समझ में आती। अब हम लोगों के दिमाग में सिर्फ राजनीति घुसेड़ा जा रहा है, एक स्पेशली रूप से ये खराब वो अच्छा, वो खराब ये अच्छा। अब इतनी बड़ी इंटरनेशनल खबर के अलावा आपको एक बहुत मेन बात बता दें कि इस खबर का चाहे तो भारत फायदा उठा सकता है और भारत के पास ये बहुत अच्छा मौका है। अमेरिका के रक्षा विशेषज्ञ, दुनिया के सबसे माने हुए मिलिट्री स्ट्रेटजी के एक्सपर्ट, रैंड कॉरपोरेशन के प्रमुख, उन्होंने अभी ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन पे अपना एक लेख दिया है आज। मिस्टर डेरेक ग्रासमैन ने उन्होंने ये कहा है कि यूनाइटेड स्टेट अरबों रुपए के डॉलर के हथियार Ukraine को दे रहा है, उसके अलावा तमाम यूरोपीय देश दे रहे हैं। उन्होंने कहा यह मौका बढ़िया है, भारत वो चाहे तो बीच में मध्यस्थता कर सकता है। मैं एक्चुअली मैं बात कहना चाह रहा हूँ, इस समय भारत के पास चांस है, मोदी के पास चांस है, जयशंकर जैसे क्वालिफाइड लोग, रक्षा विशेषज्ञ जो अपने यहाँ के हैं, अजीत डोभाल जी, वो भी आप समझ लीजिए कि एक भारत की धरोहर है। अगर ये लोग चाह लें तो Ukraine और उसका युद्ध रुक सकता है। Russia के Vladimir Putin के खिलाफ जो वारंट हुआ है, ये बात भी ख़त्म हो सकती है। Ukraine पूरी पूरी बात इनकी मान लेंगे मोदी की, Vladimir Putin भी इनकी बात मोदी की मान लेंगे और अमेरिका भी, बाइडेन भी इनकी बात मान लेगा। इजराइल में मोदी के नाम से चुनाव लड़ा जाता है, इसमें कोई शक नहीं। आज ऐसा लगता है कैप्टन लक्ष्मी, नेहरू जी की बहन पंडित विजय लक्ष्मी का अवतार या पंडित विजय लक्ष्मी में जो विशेषताएं थी वो मोदी में है, वो विशेषताएं इंदिरा जी में नहीं थी। याद रखिएगा कि नेहरू जी को या इंदिरा जी को इंटरनेशनल फेम पे कोई लाया था तो वो पंडित विजय लक्ष्मी थी, पंडित विजय लक्ष्मी थी। इंदिरा जी का चाहे जितना सम्मान हुआ हो, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनका कोई बहुत बड़ा सम्मान नहीं था जो पंडित विजय लक्ष्मी संयुक्त राष्ट्र संघ की पहले अध्यक्ष बनी थी। नेहरू जी को इसलिए लोग मानते थे, टीटो, मार्शल टीटो, मिस्र के वो अनवर सादात, तमाम लोग इसलिए मानते थे कि पंडित विजय लक्ष्मी के भाई थे, उनसे उनकी शकल मिलती थी। वो पंडित विजय लक्ष्मी को मानते थे, चूंकि ये उनके भाई थे इसलिए मानते थे। इंटरनेशनल पोजीशन में नेहरू जी की कोई बहुत स्ट्रांग पोजीशन नहीं थी। कहा जाता है कि वो अच्छे विदेश मंत्री थे, मगर विदेश मंत्री रूप में अच्छे नहीं थे। उन्हीं की वजह से आज भारत के किसी भी पड़ोसी से नहीं पटती। हमारी ज़मीन इंच दर इंच गई।
इसलिए विदेश मंत्री कहना अच्छा। आज ये है कि अगर मोदी चाय लें और मोदी को इस पर प्रयास करना चाहिए, मौका इस समय बहुत बढ़िया है कि मोदी बीच में दखल दें। अभी रूस के एक फाइटर जेट विमान ने काला सागर में यूएस का, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का एक ड्रोन गिरा दिया, जिससे तनाव, पहली बार अमेरिका के ड्रोन को Russia ने गिराया, जिसको लेके बहुत ज़बरदस्त तनाव है। भारत ने Ukraine युद्ध की आलोचना नहीं की है, Russia को नहीं वो किया है, नहीं Ukraine को के खिलाफ बोले। Ukraine ने कई बार कह दिया कि मोदी की वजह से, और आपको बताना है ये भारत के प्रधानमंत्री मोदी का एक बहुत बड़ा ये है, जिन्होंने स्पष्ट रूप से कह दिया यह युद्ध की सदी नहीं है, यह युद्ध की सदी नहीं है और युद्ध से कोई चीज़ नहीं सीधा जा सकता। उसको उन्होंने स्पष्ट कह दिया, दोनों देशों को आपस में बैठ करके अपने मामले को सुलझाना पड़ेगा, अस्त्र शस्त्र युद्ध से ये मामला नहीं सुलझ, दोनों देश ये सोच रहे हैं। याद रखिएगा, जितना Ukraine तबाह हो रहा है, Russia भी उतना ही घायल है, दोनों घायल हैं। बाइडेन अगर किसी को सबसे ज़्यादा मानना है तो मोदी को मानना है, मगर आज जो डिसीजन आया है उससे बाइडेन बहुत खुश है इंटरनेशनल कोर्ट का, कि Putin को उनके अरेस्टिंग वारंट का जारी हुआ। इधर आपको बताना है कि रूस ने दिल्ली को, भारत को सस्ती दर पे पेट्रोल दिया, तेल दिया और तेल की आपूर्ति यहाँ पहुंचाई। सबसे बड़ी बात है, ऐसे टफ पोजीशन में, सेफ पोजीशन में वहाँ से पहुंचाना, ये एक बहुत बड़ी बात है। और बहुत सस्ते दर पे दिया। इंटरनेशनल लेवल पे सभी देश Ukraine और Russia के युद्ध से प्रभावित हुए, भारत प्रभावित नहीं हुआ, बल्कि भारत को ना कोई लॉस हुआ, भारत के सारे लोग वहाँ से निकल भी आए। और हकीकत में Russia ने ना अटैक किया, Ukraine ने भी यहाँ का, Ukraine भारत का विरोध करता था और आज स्थित है कि Ukraine सबसे ज़्यादा भारत को मान रहा है। बार बार उनका प्रधानमंत्री, उनका मंत्रिमंडल कह रहा है कि मोदी जी की ओर देख रहा। सिर्फ पाकिस्तान एक ऐसा देश है जिससे अब हमारा विरोध रह गया, मुश्किल से तीन चार देश ही भारत के विरोध। पाकिस्तान भी चाहता है कि हमसे भारत अब कोई ना रखे, हमको मदद कर दे। आज स्थित पाकिस्तान की कटोरे वाली है, मगर भारत उसको किसी भी तरह की मदद नहीं कर रहा। अफसोस की बात यह।
और अगर भारत ने और पाकिस्तान चारों तरफ से भारत की ओर देख रहा है और बिल्कुल मुंह लटकाए हुए है, और आज जो स्थिति है वो मोदी या चाय लें। अब आप देखिए कि जब Russia ने किसी को सामान दे रहा था, आर्थिक प्रतिबंध Russia पे लगाया गया, ना अमेरिका ने विरोध किया, ना पश्चिम के किसी देश ने भारत का विरोध किया। बाकायदे उनके जहाज आए, उन्होंने पहुंचता यहाँ तक पहुंचाया तेल, किसी भी कंट्री ने विरोध नहीं किया। और, और किसी कंट्री ने अगर वहाँ से सामान लिया दिया तो विरोध किया। कुछ शस्त्र ऐसे थे जो वहाँ से लिए गए थे रशियन, अमेरिका ने शुरू में विरोध किया था, मगर Russia से उन्होंने लिए, अमेरिका की बात भी नहीं सुनी, अमेरिका खामोश हो गया। एक समय ये पोजीशन आई कोरोना काल में, अमेरिका राष्ट्रपति बहुत घबरा गए कि उनको दवाइयाँ चाहिए, कहीं ऐसा ना हो भारत मना कर दे। वो थोड़ा सा वैसा बोल गए, मगर भारत ने क्या किया, उससे ज़्यादा दवाइयाँ भेज दी। चूँकि ऐसे वक्त अगर दवाइयाँ ना पहुँचती तो अमेरिकन काफ़ी लोग कोरोना काल में मर जाते। पूरे दुनिया में उन्होंने अपने इन, ये कोरोना के फाइट के लिए दवाइयाँ भेजी। अब एक मौका है, अगर काश ये भारत कुछ सोच जाए, मोदी कुछ सोच जाए, मोदी चाहे लें तो युद्ध आप पुतिन की वो भी वो हो जाएगी, अरेस्टिंग भी रुक जाएगी, Ukraine का भी वो हो जाएगा, मानवाधिकार का भी वो हो जाएगा, और सारे लोग मिल के एक माहौल बन जाएगा। ये जो बीच में मतभेद आए ये हट जाए। तो याद रखिएगा कि भारत में जो बताया जाता है कि जो जीता वही सिकंदर, अफसोस की बात देखिए पाकिस्तान में नहीं पढ़ाया जाता और यूनान में नहीं पढ़ाया जाता। यूनान में और ग्रीस में और पुर्तगाल वगैरह इन सभी कंट्रियों में पढ़ाया जाता है कि सिकंदर हारा। भारत में क्या पढ़ाया जाता है, जो सिक-, जो जीता वही सिकंदर। अगर मोदी ये काम कर देंगे तो यकीन माने पूरे दुनिया में सिलेबस में पढ़ाया जाएगा, शायद भारत छोड़ करके पूरे दुनिया में जो जीता वही नरेंद्र। मैं अजय पत्रकार।